हेलो, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Total_mathematics में। तो आज हम लेकर के आए हैं आपके लिए एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि रिलेट करता है Vector Calculus से, वो है Stoke's Theorem। ये इम्पोर्टेंट है, इससे रिलेटिव, रिलेटिव जो है हमारे एग्ज़ाम में क्वेश्चन भी आ जाते हैं और थ्योरम भी आ जाती है। तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो थ्योरम है बहुत इंपॉर्टेंट है Vector Calculus की। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो अब देखते हैं हम थ्योरम को। तो थ्योरम क्या है कि इससे पहले भी हमने थ्योरम करी थी, वो थी Gauss Divergence Theorem। तो उसमें क्या था हमारा, तो उसमें क्या था, रिलेशन था सरफेस इंटीग्रल से वॉल्यूम इंटीग्रल था। इसमें भी एक रिलेशन है, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो हम इसका स्टेटमेंट देखते हैं। इसमें क्या दे रखा है कि हमारे पास एस क्या है, एक ओपन सरफेस है जो कि बाउंडेड है किसके द्वारा, एक क्लोज्ड कर्व सी के द्वारा, ठीक है। यानी क्लोज्ड कर्व सी के द्वारा कोई हमारे पास एक ओपन सरफेस है, वो क्या है, बाउंडेड है। और हमारे पास क्या है, एक फंक्शन दे रखा है कंटिन्यूस वेक्टर फंक्शन, जो कि जैसे कि हमें डाइवर्जेंस थ्योरम में भी दे रखा था स्टेटमेंट में। अगर आप यहाँ पहले वो थ्योरम देख लें, उसके बाद ये थ्योरम देखें तो आपको बहुत ईजी लगेगी। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें क्या है कि एक फंक्शन है जिसके जो, जो कि हमारा कंटिन्यूस फंक्शन है, और वो क्या होगा हमारा, उम, क्या कहते हैं उसको, कंटिन्यूस होगा, और उसके जो डेरिवेटिव्स, पार्शियल डेरिवेटिव्स होंगे वो भी क्या होंगे, कंटिन्यूस ही होंगे। किसमें, जो हमें एस जो हमारा क्या है ओपन सरफेस है उसके अंदर। तब हमारा एक रिलेशन भी बन जाएगा यहाँ से, जो हमारा है line integral F vector, F vector और डी आर वेक्टर बराबर होगा surface integral curl F vector dot N cap D S. ये एक रिलेशन भी हो जाएगा कि सरफेस लाइन इंटीग्रल हमारा बराबर होता है किसके, सरफेस इंटीग्रल के, या हमारे एग्जाम में उल्टा पूछा जा सकता है कि सरफेस इंटीग्रल बराबर हो लाइन इंटीग्रल के। तो जैसे आपको एग्जाम में दिया हो उस हिसाब से आप क्वेश्चन को देखें, ठीक है। और यहाँ पर जो एन होता है वो क्या होता है, हमारा नॉर्मल वेक्टर होता है किसी पॉइंट एस पर, मतलब ऑन एस पर, ठीक है। तो ये पूरा इसका क्या हो गया स्टेटमेंट, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसका स्टेटमेंट याद कर लें, ये इसका फॉर्मूला है, ये आपको समझ में आ गया तो आप आगे के क्वेश्चन ईजी कर सकते हैं। मेन है आपको ये याद करना, ठीक है। तो ये था हमारा Stoke's Theorem का स्टेटमेंट, तो आप इसको देख लें।
ये थ्योरम हो चुकी है पूरी। अब हम इसके रिलेटिव एक question को देखते हैं। यह है question. Question है कि वेरीफाई करो Stoke's Theorem को, Stoke's Theorem फॉर हमें एक फंक्शन दे रखा है, फंक्शन वेक्टर जो होता है हमारा एफ बराबर x square plus y square bracket में i cap minus two x y j taken around the rectangular bounded है बाय किसके द्वारा, एक्स बराबर प्लस माइनस ए, वाई बराबर जीरो और वाई बराबर बी। हमें एक तरीके से लिमिट भी दे रखी है और ये क्या है, एक रेक्टेंगुलर के द्वारा बाउंडेड है। पहले हम क्या कर लेंगे, हमें यहाँ पर एक्स और वाई दो डायरेक्शन भी है, तो हम क्या करेंगे, एक एक्स अक्ष बना लेंगे, एक वाई अक्ष बना लेंगे और एक एक्स अक्ष बना लेंगे, ठीक है। फिर हमने उसने क्या बोला कि क्या है, एक्स बराबर प्लस माइनस ए, तो एक बार एक बना लेंगे एक्स बराबर हम क्या बोलते हैं माइनस का ए और एक एक्स बराबर प्लस ए। फिर उसने बोला वाई बराबर ज़ीरो, ये आ गई वाई बराबर ज़ीरो। फिर उसने हमसे बोला कि वाई बराबर क्या बनाना है बी, तो वाई बराबर हमने बी मान ली, ठीक है। ये हमने लिख भी दिया कि क्या क्या उसकी लिमिट थी, हमने इसे मान लिया ए बी सी डी, ठीक है। ये हमारा इसका डायग्राम बन गया। अब क्या करेंगे हम यहाँ पर बाय लगाएँगे Stoke's Theorem के द्वारा, क्योंकि वेरीफाई करनी है हमें Stoke's Theorem. तो हमारी Stoke's Theorem होती है line integral F vector dot D R vector बराबर surface integral curl F dot N cap D S. इसे बना लिया हमने क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, वेरीफाई करनी है, पहले ये कर लो या ये कर लो, ठीक है, या ये कर लो पहले या ये कर लो, वो तुम्हारे ऊपर है। हमें क्या करनी है, सबसे पहले इसको वेरीफाई करनी है। वेरीफाई मतलब इसकी वैल्यू फाइंड करनी है और इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, क्या करेंगे पहले हम निकालना हमारे लिए क्या ईजी होगा, ये कर्ल एफ डॉट यानी कि सरफेस इंटीग्रल निकालना हमारे लिए ईजी होगा। तो पहले हम क्या करेंगे, इसको निकाल लेंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं कैसे निकालेंगे कर्ल एफ। तो कर्ल एफ को निकालने के लिए हम ले वी एफ कर्ल एफ बराबर यहाँ लिखेंगे I J K del over del S del over del Y del over del Z. जो भी एक्स की वैल्यू दे रखी होगी ऊपर दे रखी है, ये दे रखी है एक्स की वैल्यू, ये दे रखी है वाई की वैल्यू और जेड की नहीं दे रखी, तो हम यहाँ मान लेंगे जी की ज़ीरो, यानी कि आई की वैल्यू ये, जे की वैल्यू ये और के की वैल्यू ज़ीरो हो गई। तो यहाँ वैल्यू रखने के बाद में सारी की सारी हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर देंगे। ये पोर्शन लेंगे, ये पोर्शन ज़ीरो हो जाएगा, जे का लेंगे, जे का पोर्शन भी क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, के के पोर्शन में बचेगा हमारा खाली यहाँ से टू वाई, जब हम इसकी इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से बचेगा टू वाई और यहाँ से बचेगा टू वाई, तो ये हो जाएगा माइनस के टू वाई, सही है। तो यहाँ आ जाएगा फोर वाई के, तो हमें आ जाएगा कर्ल एफ का मान माइनस के फोर वाई के, ठीक है। अब क्या करेंगे आगे, यहाँ पर हमें क्योंकि ये फॉर्मूला हम इसकी वैल्यू निकाल चुके हैं, अब इसकी वैल्यू चाहिए और इसकी वैल्यू चाहिए। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, तो हम इसकी वैल्यू तो फाइंड कर चुके हैं, अब हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है एन वेक्टर और डी एस वेक्टर, डी एस की। तो डी एस की हम कैसे फाइंड करेंगे, डी एक्स की वैल्यू हो जाएगी D X D Y, D S की वैल्यू वो कैसे होगी, क्योंकि हमें यहाँ पर क्या दे रखी है, क्योंकि हमें यहाँ पर क्या क्या दे रखी है, एक्स और वाई में दे रखी है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, एक्स और वाई, क्योंकि हमने डायग्राम में भी यही बनाया है। अब क्या है, आल्सो एन कैप की वैल्यू हो जाएगी के कैप, ठीक है, ये आप याद रखना। तो देन ये आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, हम सबकी वैल्यू में मिल चुकी है तो यहाँ लिख लेंगे। अब यहाँ लिमिट का कैसे पता चलेगा हमें, सबसे पहले आएगी वाई की लिमिट। तो वाई की लिमिट अगर हम डायग्राम में देखेंगे तो वाई की लिमिट क्या, वाई और जीरो से बी हो जाएगी, वही लिखी हमने यहाँ पर, सही है। अब दूसरी एक्स की लिमिट देखेंगे, एक्स की लिमिट कहाँ से, माइनस के ए से प्लस के ए की ओर हो जाएगी सारी, वही लिखी हमने यहाँ पर। और ये वैल्यू थी हमारी किसकी, कर्ल एफ की, और ये आ गया इसकी डी एस की जगह, डी एक्स डी वाई। अब देखते हैं हम आगे इसको कैसे सॉल्व करा। हमारा क्या होगा अब यहाँ पर कि यहाँ से माइनस के फोर बाहर आ जाएगा, माइनस के फोर लिख लेंगे, बाकी वैल्यू थी Y D X D Y बचेगा। माइनस के फोर बाहर ही है, यहाँ क्या कर देंगे एक्स का हो जाएगा एक्स के सापेक्ष में, तो यहाँ पर क्या है एक्स वाई और लिमिट लगा देंगे डी वाई। एक्स के सापेक्ष करेंगे तो यहाँ upper limit minus lower limit होता है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगी, प्लस हो जाएंगी, तो हो जाएगा two A Y D Y. यहाँ से क्या होगा टू ये ऐसे लिख देंगे, वाई यहाँ वाई के सापेक्ष भी कर देंगे तो इसका हो जाएगा y square upon two, y square upon two, two से टू काट देंगे, बचेगा ए वाई स्क्वायर, और यहाँ लिमिट लगा देंगे तो ये हो जाएगा बी स्क्वायर, जीरो लगाएंगे जीरो ही रहेगा, तो ये बी स्क्वायर यानी कि माइनस के फोर ए और बी स्क्वायर, ठीक है। इसे बना लेंगे समीकरण नंबर टू, ठीक है। यहीं से ही अब क्या करेंगे, एक साइड हम निकाल चुके हैं, ये साइड हम निकाल चुके हैं, ये साइड और निकालनी है अब हमें, तो देखते हैं अब क्या करेंगे हम यहाँ पर कि line integral F vector dot D R vector निकालेंगे। ये हमें दे रखा है फंक्शन एफ में, क्वेश्चन में देखेंगे तो, ठीक है। और डी आर का हमें पता ही है कि वो क्या होगा, D X plus D Y, ठीक है, वो हमने लिख दिया। इनके कर देंगे मल्टीप्लाई कर देंगे तो line integral x square plus y square D X minus two X Y और ये आ जाएगा डी वाई, ठीक है। इतना ये हो गया। अब क्या है कि ये जो लाइन इंटीग्रल है हमारा, ये क्या है हमारे पास चार तरीके से है, चार पार्ट्स में। वो कैसे लाइन इंटीग्रल, एक है डी से ए तक, ए से बी तक, बी से सी तक, सी से डी तक, चारों उसमें हो गया। अब हमने क्या खाली इसकी वैल्यू निकाली, यहाँ जब मान रखेंगे लाइन इंटीग्रल का तो रख देंगे कहाँ से कहाँ तक रखना है, डी से ए, ए से बी, बी से सी, सी से डी, ऐसे क्या हो जाएंगे चार पोर्शन हो जाएंगे।
ठीक है, तो वही हमने रख दिया डी से ए, ए से बी, बी से सी, सी से डी। इसकी वैल्यू तो हमें पता है, लेकिन इनकी वैल्यू हमें किसी की नहीं पता, तो ये हम फाइंड कर लेंगे, वो मैं बताऊंगा अभी कैसे। फिर क्या लिखेंगे, along D A, D A के अलोंग निकालेंगे। डी ए के अलोंग अगर हम निकालेंगे, क्या दे रखा है यहाँ पर, डी ए के अलोंग जाते हैं, यहाँ पर क्या दे रखा है, वाई बराबर जीरो दे रखा है। अगर वाई बराबर जीरो होगा, ठीक है, अगर वाई बराबर जीरो होगा तो डी वाई कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ऐसी ए बी, ए बी के अलोंग देखें, अगर ए बी, ए बी के अलोंग है एक्स बराबर ए है तो डी एक्स बराबर जीरो हो जाएगा। ऐसी बी सी के अलोंग देखें, बी सी का अलोंग वाई बराबर बी है तो वाई डी वाई बराबर ज़ीरो हो जाएगा। ऐसी सी डी के अलोंग क्या है, एक्स बराबर माइनस ए है तो यानी कि डी एक्स बराबर ज़ीरो हो जाएगा। वही यहाँ पर लिखा है सब, यही लिखा है सब। वाई बराबर बी हो जाएगा, डी वाई बराबर ज़ीरो, एक्स बराबर माइनस ए होगा, डी एक्स बराबर ज़ीरो। अब देखते हैं आगे यहाँ पर कैसे पुट करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर क्या था, यहाँ पर था वाई बराबर ज़ीरो, अब यहाँ रख देंगे पहले उसमें, क्योंकि ये डी ए के लिए है, डी ए के लिए वाई बराबर ज़ीरो तो यहाँ भी ज़ीरो, ये पोर्शन पूरा ज़ीरो हो जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक का हो गया ज़ीरो। यहाँ पर भी वैल्यू रखेंगे ज़ीरो की ज़ीरो, यानी कि एक्स स्क्वायर डी एक्स बचेगा बस। आगे यहाँ एक्स स्क्वायर डी एक्स और लिमिट, लिमिट में क्या है यहाँ पर, लिमिट लिखेंगे डी ए की, डी ए के लिए लिमिट, तो वो क्या हो जाएगी, माइनस ए से प्लस ए, वही यूज़ करिए हमने, प्लस अगला देखेंगे, अगले में क्या है, ए बी के लिए। अब ए बी, ए बी के लिए यहाँ पर क्या है, एक्स बराबर ए और डी एक्स बराबर ज़ीरो, तो एक्स बराबर ए रख देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, डी एक्स बराबर ज़ीरो, यानी कि ये पोर्शन ज़ीरो पूरा का पूरा, ये बचेगा पोर्शन, यानी कि माइनस के two A Y D Y हो जाएगा क्योंकि एक्स की जगह ए है। ठीक है, वो रख दिया हमने यहाँ पर माइनस के टू ए वाई, और लिमिट देखेंगे किसके लिए, यहाँ से लेके ए से लेके बी तक के लिए, तो वाई बराबर ज़ीरो से वाई बराबर बी तक आ गई, प्लस अगर देखेंगे ऐसी हम आ, किसके लिए, ए से बी हो गया, बी से सी के लिए, बी से सी के लिए यहाँ से देखेंगे मान फिर से वाई बराबर बी होगा तो डी वाई बराबर ज़ीरो, यहाँ रखेंगे वैल्यू किसकी रखेंगे, वाई बराबर बी, वाई बराबर बी रखेंगे तो डी वाई कितना हो जाएगा ज़ीरो, ये पोर्शन तो पूरा ज़ीरो, यहाँ पर क्या बचेगा x square plus b square और डी एक्स आ गया वही, और लिमिट देखेंगे अब क्या है किसके लिए यहाँ पर, बी सी के लिए, तो यहाँ उल्टा हो जाएगा ए से लेकर माइनस ए तक आ गया वही। ऐसे इसके लिए, लिए निकाल लेंगे तो आपको आ ही गया होगा, तो आ जाएगा two a y d y, limit हो जाएगी वाई बराबर बी से ज़ीरो तक। यहाँ क्या रख देंगे, सारे पोर्शन रख देंगे कि वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या है लिमिट चेंज कर देंगे। लिमिट चेंज करने से क्या होगा, अगर लिमिट चेंज कर देंगे तो यहाँ प्लस था तो माइनस हो जाएगा, ये प्लस का पोर्शन था, यहाँ पूरा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है, हो गया माइनस यहाँ। जब लिमिट चेंज करते हैं, यहाँ था ए टू माइनस है, यहाँ कर दिया माइनस ए टू ए तो माइनस हो गया। ऐसे यहाँ पर सेम दे रखी थी ज़ीरो टू बी, लेकिन यहाँ थी वाई टू ज़ीरो, तो यहाँ हम चेंज कर देंगे, ये प्लस में था यहाँ माइनस में हो जाएगा, ठीक है। आगे समझ में। अब यहाँ पे हम किसका, हमने x का करा, x की क्यूब अपॉन थ्री आ गया, ऊपर देखो x की क्यूब अपॉन थ्री आ गया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ भी यही था, यहाँ पर क्या था हमारा एक्स स्क्वायर प्लस बी, इसका अलग कर लेंगे, एक्स की क्यूब अपॉन थ्री हो जाएगा, यहाँ पर बी स्क्वायर बाहर आ जाएगा, बचेगा एक्स, वहाँ लिमिट लगा देंगे माइनस ए टू ए, यहाँ पर फोर ए बाहर आ जाएगा हमारा, ठीक है, फोर ए क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर भी माइनस के टू ए वाई है, यहाँ पर भी माइनस के टू ए वाई है, जोड़ देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा फोर ए, वाई का हो जाएगा y square upon two, limit लगाएंगे जीरो से बी, ठीक है। क्या करेंगे सीधे इसमें लिमिट रख देंगे कि एक बटे तीन ए की क्यूब, एक बटे तीन आ गया, यहाँ पर क्या होगा अपर लिमिट लगा देंगे ए की क्यूब, यहाँ a upper limit minus lower limit minus minus क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ भी ए की क्यूब, यहाँ लेकिन यही वैल्यू है सेम आ जाएगी माइनस में, तो ये आपस में कट जाएंगे एक दूसरे से। यहाँ क्या होगा माइनस कहाँ से आया, क्योंकि यहाँ पर क्या था ऊपर ये था माइनस, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पर माइनस बी स्क्वायर का, तो यहाँ पर क्या होगा माइनस आ जाएगा, तो माइनस के टू ए बी स्क्वायर और माइनस के फोर है, यहाँ पर क्या रख देंगे b square upon two, b की वैल्यू जीरो रखेंगे जीरो, तो यहाँ दो दूनी चार हो जाएगा, तो एक, एक हो गया हमारा माइनस के टू ए बी स्क्वायर, एक यहाँ से आ गया माइनस के two a b square, total हो गया माइनस के फोर ए बी स्क्वायर। ऐसे लिख देंगे समीकरण नंबर, नंबर तीन, लिख देंगे क्वेश्चन वन टू थ्री, यानी कि ये हो गई एक हमारी क्या हो गई ये हो गई, और पहले हमारी ये, क्योंकि इन दोनों की वैल्यू निकाली है हमने दो और तीन में, तो ये वैल्यू हम यहाँ रख देंगे, जिससे हमें क्या पता चलेगा कि ये दोनों इक्वेशन क्या आपस में बराबर है। अगर ये बराबर है तो इसका मतलब क्या हुआ, हम लिख देंगे यहाँ पर कि जो हमारी Stoke's Theorem है वो क्या है, वेरीफाई हमने कर चुके हैं, हिंस प्रूव्ड करके लिख देंगे, ठीक है। तो ये था Stoke's Theorem का एक इम्पोर्टेंट question जो कि हम कर चुके हैं और ये टॉपिक पूरा हो चुका है। अगर आप इससे रिलेटिव और क्वेश्चन चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, सही, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।